यार अभी सब्जेक्ट चार-चार दिन में रिवाईज नहीं हो पा रहे हैं पूरे एक दिन पहले कैसे रिवाईज होंगे exam के एक दिन पहले कैसे रिवाईज कर सकते हैं इतना बड़ा portion exam के चीजें याद तो आ जाएगी ना एक्जाम में याद नहीं आई तो तीन घंटे में पेपर कंप्लीट नहीं हुआ तो जो छोड़ा है उसमें से आ गया तो क्योंकि अभी तक तो कंप्लीट ही नहीं हुआ मेरा सेलेबस बहुत सारी चीजें छूट जाती है जो चार-पाँच दिन में रिवाइज नहीं हो पा रहा एक दिन पहले कैसे रिवाइज होगा और अल्रेड़ी चार से पाँच दिन तो पहले पेपर अकाउंट में चले जाएंगे अभी तो कुछ दिन ही बाकी नहीं रहे है कैसे करूं यार ये सारी चीजें कैसे रिवाइज करूं अगर छूट गया तो पूरा रिविजन नहीं हो पाया तो और इतना कंफूजन अल्रेड़ी हो रहा है कुछ चीजें यार याद भी नहीं आ रही है कैसे करें फील हो रहा है ना ये सब टेंशन हो रही है ना सबको हो रही है पर टेंशन लेने से क्या रिविजन कम हो जाएगा नहीं क्या टेंशन लेने से चीजें इजी हो जाएगी नहीं एक काम करो शांत दिमाग से ये सोच लो कि जितना तुमने किया है और राम से अटलीस्ट तुम उसे अपियर कर सको उतना लिख सको उतना रिविजिन कर लो don't worry at all pension लेने से सिर्फ productivity तुमारी कम होगी कुछ हासिल नहीं होगा तो जितना हो पा रहा है उतना करो तुमने इतने महिनों से महनत किया कोई बात नहीं कुछ छुटता भी है तो अब छुटने दो कोई बात नहीं जितना हो पा रहा है उतना अच्छे से लिख कर आजाओ don't worry at all try करो चीजें अच्छे से revise कर लो अगर तुमारा 80-85% भी syllabus अच्छे से complete हो गया है तो concentrate करो कि जितना तुमने पढ़ा है उसको nail करके आना है जितना अच्छे से पढ़के जा रहे हो 85% भी पढ़के जा रहे हो और उसे nail करके आगए ना exam में तुम अराम से clear हो जाओगी trust me और मैं तुम लोगों के लिए और भी revisionally videos लाओंगी regarding एक दिन पहले कैसे revise करना है tension मतलो tension को बोलो bye bye जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ने की try करो जितना revise कर सकते हो उतना revise करने की try करो tension मतलेना मैं naturally आती है tension I'm sure naturally आती है tension but tension नहीं लेनी शाम्त दिमाख रखना है जितना clear रख सकते हो जितना काम रह सकते हो उतना काम रहने की कोशिश करो you will crack it अरे बहुत मेनत की यार तुमने हो जाएगा पर शांती मेंटेन करके रखनी है कलेजी विच ठंड रखनी है ठोड़ी ठीक है चलो have a good day पढ़ते रहो मेनत करते रहो सब याद आएगा अरे टेंशन मत लाएगा